आप देख रहे हैं दिबोस न्यूज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में रविवार 30 अक्तूबर को पर्थ में भारत दक्षिन अफरीका का महा मुकाबला होने वाला है इस ब्लाक बास्टर मैच से पहले दक्षिन अफरीका के बलेबाज एडन मरकरम ने कहा है कि भारती स्टार बलेबाज विराट कॉली और दक्षिन अफरीका पेस अटेक के बीच मुकाबला रोमांच होगा अफरीका टीम अब तक दो मैचों में एक जीती है और एक में नतीजा नहीं निकला है उसके दो मैचों में तीन अंख है वहीं भारत दो मैचों में चार अंख के साथ गुरुप टू में शिर्ष पर है मरकरम ने मैच से पहले कहा यह रोमांच होने वाला है हमारे तेज गेंदबाज विराट कोहली को गेंदबाजी करना पसंद करते हैं उन्होंने अपना फर्म वापस पा लिया है लेकिन हमारे गेंदबाज भी इस समय अच्छा परदर्शन कर रहे हैं महिनों तक खराब फॉर्म से जूजने के बाद विराट ने एशिया कप में वापसी की है तब से वह बारह पारियों में 78.28 की आउसस से 548 रन बना चुके हैं उनकी वापसी के बाद से उन्होंने नाबाद 122 रन के सर्फ रिस्ट स्कोर के साथ 1 शतक और 5 अर्ध शतक बनाएं मरकरम ने कहा है कि अपनी टीम की गेंदबाजी काई पर भरोसा है अफरीका टीम के पास एन्रिच, नोट जो और कगिसो रबाडा जैसे खतरनाक गेंदबाज शामिल है उन्होंने कहा पर्थ अन्य मैदानों की तुलना में अधिक उच्छाल वाला है उमीद है कि हमारे गेंदबाज इसका फाइदा उठा सकते हैं मारकरम ने कहा है कि भारत मजबूट टीम है और उमीद है कि उनकी टीम मैच के दिन उनके खिलाफ अच्छा परदर्शन करेगी दक्षिन अपरिका की बल्यवाजी में उनकी भूमिका के बारे में मारकरम ने कहा कि यदि शिर्ष करम तावर तोड़ अंदाज में बल्यवाजी करती है तो रन गती को बढ़ाने की जिमेदारी फिर मध्यकरम के पास आ जाती है यदि टीम मुश्किल में है तो आपको आराम से बल्यवाजी करनी होती है मैं खुद को बीच में कहीं शिफ्ट देखता हूँ मैं टीम की जरुरत के मताविक खेलता हूँ इसी पर मेरा ध्यान होता है मैं आपको बता दूँ कि दोनों टीम में लगभग इस परकार है रोहिश शर्माक कप्तान है केल राहूल विरात कोली शुर्य कुमार यादव हार्दिक पंडिया दिनेश कार्तिक विकेट कीपर है अक्षर पटेल, रवी चंदन अश्वीन, भुबनेश्वर कुमार, मुहमद शमी, अर्चदीब, हर्शल पटेल, रुशाब पंथ, विकेट कीपर के रूप में है यूजवेंदर चहल, दीपप हुटा भी शामील है तो दक्षिन अफरीका की टीम भी कुछ इस परकार है तो ये चैनल को सब्सक्राइब कर ले, धन्यवाद